So hello students, I am Sumit Chetija, your physics faculty from Motion Foundation division और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं fourth lecture of chapter light. Basically पीछे जो हमने सीख लिया था तीन लेक्चर्स के अंदर रिफ्लेक्शन पार्ट जो था टोटली हमारा कवर हो गया है through plane mirror, through spherical mirrors जो कि कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर्स थे। हमने लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन भी सीखे हैं और बाकी सब चीज़ें भी, टर्मिनोलॉजीज भी जो हमारी कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर्स या स्फेरिकल मिरर्स कहा जाए तो वहाँ पे जो सब चीज़ें यूज आने वाली थी वो सब चीज़ें भी हमने कवर कर ली हैं। नेक्स्ट पार्ट जो आज हमारा स्टार्ट होने वाला है दैट इज रिफ्रैक्शन। रिफ्लेक्शन के अंदर हमारा क्या था, सिर्फ एक मीडियम का यूटिलाइजेशन हो रहा था। जब उसी मीडियम में इंसिडेंट हो रही थी रे ऑफ लाइट और रिफ्लेक्ट बैक भी हो रही थी उसी मीडियम में, सेम मीडियम का यूटिलाइजेशन हो रहा था। लेकिन अब हम दो मीडियम्स का यूटिलाइजेशन करेंगे, जब एक मीडियम से लाइट तो आएगी और दूसरे मीडियम में वो चली जाएगी। मेनली इस चीज़ को देखा जा सकता है स्विमिंग पूल्स के अंदर, या आप देख सकते हो इस चीज़ को कहाँ पे, लेमन को या किसी भी हमारी, अ, फ्रूट को या किसी और चीज़ को अपन ग्लास ऑफ वाटर या पतीले के अंदर डाल देते हैं। या बाथरूम में कभी गए हो तो वहाँ पे पानी का जो टब रहता है उसका तला या बेस जो रहता है वो ऊपर उठा हुआ दिखता है। कभी सोचा है वो किस वजह से हो रहा होता है? तो ये टोटली रिफ्रैक्शन के कॉजेज हैं। रिफ्रैक्शन क्या है, एक मीडियम से लाइट आ रही है दूसरे मीडियम में जा रही है। सर कौन से दो मीडियम्स आ गए हैं, पहले डेफिनेशन जान लेते हैं, उसके बाद ये भी जान लेंगे कौन से दो मीडियम्स हैं। तो change of path of light ray as it passes from one transparent medium to another transparent medium. जब एक ट्रांसपेरेंट मीडियम से दूसरे ट्रांसपेरेंट मीडियम पे हमारी लाइट जा रही होती है, दोनों का ट्रांसपेरेंट होना ज़रूरी है, नहीं तो लाइट पास नहीं होगी। From one transparent medium to another transparent medium पे जाएगी। इसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, बेंडिंग या डेविएशन ऑफ लाइट भी कहते हैं। जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रही है, दो मीडियम्स का यूटिलाइजेशन करेंगे। यहाँ पे दो मीडियम्स हैं, एक का नाम अगर मैं एम वन रख दूं और दूसरे का एम टू रख दूं और लाइट मेरी एम वन से एम टू जा रही है, तो इसी प्रोसेस को कहेंगे रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो यहाँ पे it is due to the change of speed of light in different mediums. Speed जो है वो अलग-अलग मीडियम में अलग-अलग होगी। अगर एयर है, वैक्यूम है, तो वहाँ पे उसकी स्पीड सबसे तेज़ होगी, जो कि वैक्यूम के अंदर उसकी स्पीड होती क्या है, सबसे तेज़ स्पीड लाइट की होती है ऑब्वियसली three into ten power eight metre per second, ठीक है। तो ये हमारी स्पीड ऑफ लाइट होती है। तो speed of light in vacuum होती है, अलग-अलग मीडियम में होती है। जब आप फर्स्ट मीडियम में देखेंगे जो कि वैक्यूम है तो उसकी स्पीड ऐसी रहेगी। दूसरा मीडियम चाहे वाटर हो, डायमंड हो, जेल हो, कोई सॉलिड सब्सटेंस हो, उसके अंदर जाते से ही, उसके अंदर इंटरफेस होते से ही, इंटरफेस क्रॉस करते से ही वहाँ पे उसकी जो स्पीड है, स्पीड ऑफ लाइट है, वो चेंज हो जाएगी। स्पीड ऑफ लाइट देखो ऐसे, ये एक्सपेरिमेंट अगर हम देखें घर के अंदर अपन एक ग्लास भरें आधा पानी से, उसके अंदर पेन या पेंसिल डुबो दोगे तो उसके अंदर रखने के बाद पेंसिल को जाना तो दिखना तो सीधा चाहिए था, लेकिन वो दिख कैसी रही है, ऐसे आई, थोड़ी सी बेंड हो गई और नीचे की तरफ चली गई। तो ऐसा थोड़ी कि यहाँ तक जब पेंसिल आई थी ये हाफ सरफेस तक, तब तक पेंसिल सीधी और थोड़ी कट गई, पेंसिल पानी में जाते सी कट गई और बाहर निकालोगे तो वापस जुड़ के आ गई। ये कोई जादू या चमत्कार नहीं है, सिंपल सी बात है। यहाँ पे रिफ्रैक्शन है। फर्स्ट मीडियम जो है वो मेरा एयर या वैक्यूम है, ये मैंने जिसकी बात करी। सेकंड मीडियम जो मेरा एम टू है that is water, H two O. Water, water में मॉलिक्यूल्स वहाँ पे छोटे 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 वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होंगे। वो छोटे छोटे वाटर मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, उसको वाटर को वहाँ पे प्रेजेंट है तो वहाँ पे जो लाइट है, लाइट को जाने नहीं देते, लाइट को रास्ता चेंज करना पड़ता है। लाइट को जो रास्ता पहले क्लियर मिल रहा था वैक्यूम में, कोई उसको बीच में ब्रेकर नहीं मिल रहा था, अब उस रास्ते पे उसको छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स या ब्रेकर्स मिलने चालू हो जाते हैं, तो वो बहुत बच बच के टकराते हुए जाती है। दैट्स वाई वो स्पीड भी कम हो जाती है और वो रास्ता भी बदल देती है। जब पापा घर पे फ़ोन करके बुलाते हैं तो शॉर्टकट लेते हो, लॉन्ग कट लेते हो। जब खाली रास्ता है स्कूल जाते हुए तो अपन तो लंबा दोस्त के साथ घूमते हुए जाते हैं, गाड़ी मिल गई तो। और वहीं अगर पापा ने फ़ोन किया बेटा कहाँ घूम रहा है, तो दौड़ाते हुए गाड़ी लेके आते हैं, स्पीड चेंज हो जाती है, रास्ते चेंज हो जाते हैं। वैसे ही लाइट के साथ भी वैसा ही है। अब यहाँ पे पढ़ेंगे रिफ्रैक्शन क्यों हो रहा है। रिफ्रैक्शन अगर होता है तो उसके साथ दो केसेस जुड़े हुए होते हैं, दोनों केसेस जान लेते हैं। उसके बाद कुछ कुछ टर्म्स जुड़ी हुई हैं उन्हें जान लेते हैं। मेनली जब when the light travels from a denser medium to a rarer medium, it bends away from the normal. यहाँ पे नॉर्मल कैपिटल एन, इसको हम जानते हैं, ये हमारा पुराना दोस्त है। डेंसर मीडियम, इसको डी लिख देते हैं, टू अ रेयरर मीडियम इसको आर लिख देते हैं, तो नॉर्मल से दूर भाग जाती है। ये कैसे होता है सर, दिखाते हैं बिल्कुल। दो मीडियम है, दोनों मीडियम को जो कनेक्ट कर रहा है इसे कहते हैं इंटरफेस, और यहीं पे सारा जादू होना चालू हो जाता है। ठीक है, तो लाइट इंसिडेंट हुई, जाना उसको था सीधा, कैसे जाना था रास्ता दिखा दो, ये इसका रास्ता है, ये देखो, जाना चाहिए था उसको लाइट को ऐसा, लेकिन वो भाग गई ऐसे दूर। और दूर किससे, फ्रॉम द नॉर्मल। तो नॉर्मल भी दिखाओ भाई मेरे को, इन बच्चों को नॉर्मल दिखाओ। तो ये नॉर्मल दिख गया, नॉर्मल से जो हमारा एंगल बनता है रिफ्रैक्टेड रे, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बनेगा, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस बनेगा। और ये छोटा सा एंगल क्या है, इसे कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन, डेल्टा से कहा जाता है। तो देखो ये सब चीज़ें आर एन एन डैश हमारा यहाँ पे ये सब चीज़ें आ गई। डेल्टा जो होता है हमारा, ये इसे कहते हैं बच्चों डेल्टा। डेल्टा जो होता है angle R minus angle I होता है। और यहाँ पे क्या है, ओरिजिनल पाथ से कितना उसका डिफ्लेक्शन हुआ है, इसे कहते हैं डेल्टा, एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन।
जब डेंसर टू रेयरर मीडियम जा रही है। ऐसे ही एक उल्टा केस भी हो सकता है कि भैया पहले तो क्या था कि हम स्कूल जा रहे थे, स्कूल जाते टाइम दोस्त आ गया गाड़ी लेके एक दिन और बोलता है कि आज तो बहुत टाइम है, अपने पास दस मिनट है पहुंचने के लिए, तो एक लंबा चक्कर लगाते हुए स्कूल चलते हैं। तो लाइट ने लंबा रास्ता लिया क्योंकि डेंसर से रेयरर जा रही थी, डेंस में उसको बहुत सारे ट्रैफिक के प्रॉब्लम्स आ रहे थे, उसको भरा भरा रास्ता मिल रहा था। लेकिन जैसे वो रेयरर मीडियम में एंटर करी, रेयरर मीडियम में जाते से ही उसको क्या मिला, यहाँ पे खाली खाली पूरा खाली रास्ता, तो वो लंबा रास्ता लेते हुए ये देखो चली गई। लेकिन जब रेयरर से डेंसर, कि अब जाना था स्कूल से घर, दोस्त ले गया गाड़ी घर पे, अब जाना है पैदल पैदल, तो शॉर्टेस्ट रास्ता ढूंढेगी। घर जाते टाइम आप भी शॉर्टेस्ट रास्ता ढूंढते हो। तो अगर मैं यहाँ देखूँ तो लाइट तो इंसिडेंट हो रही थी ऐसे, ये इंटरफेस हो गया, अब जाना तो था उसको ऐसे इस रास्ते पे आगे कैरी ऑन करना था। लेकिन जब rarer to denser R to D travel करती है तो ये हमारा टूवर्ड्स नॉर्मल ट्रैवल करने लगती है। लाइट जो है ये टूवर्ड्स, टूवर्ड्स नॉर्मल ट्रैवल करती है। तो देखो ये टूवर्ड्स द नॉर्मल आ गई, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया, ये डेविएशन हो गया भाई डेल्टा, इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने इस केस में क्या जाना, when the light travels from a rarer medium to a denser medium it bent towards the normal. तो यहाँ पे देखा कि एंगल आई जो है वो मेरा एंगल आर से बड़ा है, एंगल आई एंगल आर से बड़ा है। जबकि पिछले केस में अगर हम जाके देखें वापस तो यहाँ पे देखो एंगल आई जो है वह एंगल आर से छोटा है। तो यहाँ देखो एंगल आई छोटा है, एंगल आर बहुत बड़ा है। अगले केस में देखेंगे तो एंगल आई बड़ा हो जाएगा और एंगल आर छोटा हो जाएगा बच्चों। ये देखो यहाँ पे ये सब चीज़ें समझ में आई होंगी। फ्रॉम डेंसर टू रेयरर जाते हैं तो अवे फ्रॉम नॉर्मल हो जाता है, अवे फ्रॉम नॉर्मल। और यहाँ पे अगर रेयरर टू डेंसर जा रहे हैं तो टूवर्ड्स नॉर्मल शॉर्टकट लिया जाएगा। तो ये सब चीज़ें रिफ्रैक्शन तो हो ही रहा है। अब रिफ्रैक्शन हो क्यों रहा है, उसके कॉजेस क्या हैं? Causes of refraction, mainly cause ये होता है कि उसकी स्पीड, जब आपकी स्पीड अलग-अलग होगी अलग-अलग रास्तों पे, तभी तो आपका वहाँ पे पहुँचने का टाइम डिसाइड होगा या रास्ता डिसाइड होगा। कितना टाइम है आपके पास घर पहुँचने के लिए, वही आपका रास्ता डिसाइड करता है। अगर बहुत टाइम है तो घूमते हुए जाएंगे घर पे, आराम से लंबा रास्ता लेंगे। लेकिन अगर अपने पास एक शॉर्ट ड्यूरेशन है, मम्मी ने अभी बुलाया दस मिनट में घर पहुंच जा बेटा, अब दस मिनट में घर पहुंच जा तो दस मिनट के हिसाब से छोटे छोटा रास्ता चुना जाएगा, स्पीड जल्दी जल्दी ली जाएगी, तो शॉर्टकट और तेज स्पीड। तो यहाँ पे स्पीड ऑफ लाइट का ही सारा खेल है कि स्पीड ऑफ लाइट अलग-अलग मीडिया, मीडिया का मतलब है प्लूरल वर्जन ऑफ मीडियम, यहाँ मीडियम दो यूज किए गए हैं, मीडियम वन एंड मीडियम टू।
तो इसका प्लूरल वर्जन है मीडिया, मीडियम का, कि दो मीडियाज यूज़ किए गए हैं, दो मीडियम्स यूज़ किए गए हैं, एक रेयरर है और दूसरा डेंसर है, दोनों के हम नाम जान चुके हैं। और रेयरर में ऑब्वियसली जब कोई वैक्यूम है, हमारा खाली रास्ता है, तो उसमें मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू डेंसर। तो यहाँ when the light moves from enters denser medium, तो डेंसर में एंटर कर रही है, मतलब पहले वो रेयरर में जा रही थी, रेयरर में घूम रही थी, rarer to denser, R to D जाती है तो बेंड टूवर्ड्स नॉर्मल। याद होना हो जाना चाहिए, अभी तक तो तीसरी बार बताया जा रहा है। अगर यहाँ पे डेंसर से रेयरर जा रही है तो बेंड्स अवे फ्रॉम नॉर्मल। ये केसेस तीसरी बार रिपीट हो रहे हैं, पीछे एक्सपेरिमेंट के साथ सीखे, अभी हमने यहाँ पे देखे, तो ये केसेस आपके एक्सपेरिमेंट के हिसाब से भी अपने को समझ में आ गए होंगे और पेपर में आने के भी इनके चांसेस हैं, इसीलिए ये चीज़ आपको बताई जा रही है। आगे जाके अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे हमको पता चलेगा कि भाई जो स्पीड है जो हमारा डेंसिटी के साथ चेंज हो रहा था, तो उसका क्या रिलेशन है। अलग-अलग एक एक्सपेरिमेंट प्यारा सा करके देख लेते हैं। तीन मीडियम ले आओ फटाफट, एक मीडियम ए नाम दे देते हैं, एक को मीडियम बी नाम दे देते हैं और एक को मीडियम सी नाम दे देते हैं। फर्स्ट वाला ले लेते हैं, बिल्कुल खाली है तो इसका नाम दे देते हैं वैक्यूम। सेकंड वन थोड़ा सा भरा है और ब्लू कलर का है तो इसको ले लेते हैं वाटर, और थर्ड वाला कुछ ज़्यादा ही भरा है तो इसको जेल ले लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे अगर मेरे को स्पीड ऑफ लाइट चेक करनी है तो एक सोर्स ऑफ लाइट भी चाहिए, इससे लाइट निकलेगी सीधी क्योंकि स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करती है मेरी लाइट। तो यहाँ पे देखते हैं बच्चों कि किसमें सबसे ज़्यादा दूसरी तरफ लाइट निकल के आ जाती है, कौन से मीडियम में सबसे तेज़ निकलेगी, फटाफट गेस कर लो। तो अकड़ बकड़ करना है या लॉजिकल रीजंस चाहिए अपने को इसके पीछे? ऑब्वियसली लॉजिकल रीजंस चाहिए तो हम चला के देखते हैं। तो ये देखो फर्स्ट तो आ गई वैक्यूम में, सेकंड आई हमारी वाटर में और थर्डली हमारी पहुंची जेल में। नहीं देखा हो तो एक और बार रिपीट कर देते हैं। तो ये देखो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो ये क्यों हो रहा है? यहाँ पे डेंसिटी, इसमें डेंसिटी जो है सबसे कम है और इसमें डेंसिटी जो है सबसे ज़्यादा है, इसमें डेंसिटी मॉडरेट है। तो डेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी स्पीड उतनी कम होगी, क्योंकि रास्ते में जितने हर्डल्स आएंगे, जितने ब्रेकर्स आएंगे आपके घर पहुंचने में, उतना ही स्लो होते जाओगे आप, जितने गड्ढे आते जाएंगे। तो इससे पता चला कि डेंसिटी जो होती है वो inversely proportional to the speed of light हो जाती है। ये फॉर्मूला मुझे पता चल गया कि डेंसिटी जो है वो स्पीड ऑफ लाइट के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। यहाँ देखो डेंसिटी ज़्यादा, डेंसिटी मॉडरेट, डेंसिटी कम, लेकिन अगर स्पीड का बनाया जाए तो स्पीड जस्ट उल्टी हो जाएगी, स्पीड सबसे ज़्यादा इसमें आएगी और स्पीड सबसे कम इसमें आएगी। तो डेंसिटी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू हमारी स्पीड ऑफ लाइट होती है, या speed of light is inversely proportional to the हमारा डेंसिटी ऑफ द मीडियम होता है। अगर मैं यहाँ पे ले लूँ इस मीडियम के अंदर जो मेरी स्पीड ऑफ लाइट है वो three into ten power eight है, यहाँ पे मेरी speed of light two into ten power eight है और इसमें आती है two point five into ten raise power eight.
तो क्या इससे तो धीरे है, क्या देख पाओगे? लाइट दिख जाएगी आपको जाते हुए? लाइट बिल्कुल नहीं दिखने वाली। लाइट की स्पीड इतनी तेज़ है कि वो आंखों से तो दिखती नहीं है, बहुत स्लो मोशंस करना पड़ता है हमको, स्लो मोशन का यूज़ करना पड़ता है बहुत ज़्यादा। यूट्यूब पे आपको ऐसे और वीडियोस मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे इसका, इसके रिस्पेक्ट में ये स्लो तो हुई है, लेकिन ये इतनी स्लो नहीं हुई। सबसे स्लो स्पीड है यहाँ पे दो लाख किलोमीटर पर सेकेंड। एक सेकंड में दो लाख किलोमीटर चलने वाली चीज़ कभी भी नहीं दिखेगी, एक पलक झपकने से पहले ही वो गायब हो जाती है। आगे इस चीज़ को अगर हम आगे लेके जाएं तो हमारा रिफ्रैक्शन जो है एनसीईआरटी का बेस्ट एग्जाम्पल है, refraction through a glass slab. Refraction through a glass slab, एक ग्लास स्लैब लिया, ये लो भाई ले लिया, इसके अंदर रिफ्रैक्शन कराना है, दो मीडियम्स की ज़रूरत है क्योंकि नाम में ही रिफ्रैक्शन आया है भाई, तो दो मीडियम ले लिए, पहला ले लिया ग्लास, ग्लास से ले लिया दूसरा एयर। अब इस एक्सपेरिमेंट में कोई भी नहीं बताएगा, यहाँ पे आपको दो बार रिफ्रैक्शन देखने को मिलता है। फर्स्ट तो जब वो इंसिडेंट होती है, अच्छा नॉर्मल बनाने हैं, नॉर्मल बना दिए, यहाँ पे जब वो इंसिडेंट होती है, दूसरा यहाँ पे जब वो बाहर निकलती है। तो इंसिडेंट हो रही है तो ये सब नाम तो हमें को पता है, ये क्या है एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। दूसरे नाम ये जो है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है और ये एंगल ऑफ इमरजेंस। सर ये एंगल ई इमरजेंस क्या बता दिया, इसका नाम तो पता होगा ना, नाम तो पता ही होगा हमको, क्या इंसिडेंट रे, इंसिडेंट रे, बीच में आएगी ये रिफ्रैक्टेड रे, ये लास्ट वन जो होती है इसका नाम होता है इमरजेंट रे, ठीक है। और ये होता है एंगल ई जो होता है, इसको यहाँ बता देते हैं angle of emergence, angle of emergence. अब यहाँ पे रिफ्रैक्शन होता क्या है, जो पुराने दो हमने चीजें पढ़ी थी, जब हमारा क्या था रेयरर टू डेंसर मीडियम जा रहा था तो टूवर्ड्स द नॉर्मल मुड़ गया, जाना उसको ऐसे सीधे सीधे था पर वो मुड़ इस तरफ गया। और जब यहाँ पे रिफ्रैक्शन सेकंड टाइम हो रहा है तो ये डेंसर से रेयरर मीडियम जा रहा है, हमारा ग्लास से एयर जा रहा है, तो अवे फ्रॉम नॉर्मल जा रहा है। देखो हमारा एंगल जो ये है ई, वो बड़ा है एंगल आर से। तो यहाँ पे दो बार रिफ्रैक्शन देखने को मिला। लेकिन अगर मैं यहाँ पे आप लोग को कहूँ कि जो एंगल आई है, एंगल ऑफ इंसिडेंस, वो एंगल ई के बराबर है, एंगल आई जो है वो एंगल ई के बराबर है, और जो इंसिडेंट रे है वो पैरेलल है हमारी इमरजेंट रे के, मान लोगे।
बिल्कुल मानना पड़ सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारी जितना डेविएशन हो रहा है इस जगह पे ओरिजिनल पाथ से, उतना ही डेविएशन हो रहा है इस तरफ ओरिजिनल पाथ से। Angle I is equals to angle R होता है और जो हमारी इंसिडेंट रे होती है वो इमरजेंट रे के पैरेलल होती है, बस वो थोड़ी सी साइडवर्ड में शिफ्ट हो जाती है। ग्लास स्लैब के अंदर दो बार रिफ्रैक्शन हो रहा है, एक बार एंट्री करते टाइम, एक बार एग्जिट करते टाइम। जो इंसिडेंट रे है वो इमरजेंट रे के पैरेलल है। Angle of incidence angle of emergence के बराबर है। अब ये सर बोल तो दिया, प्रूफ करके दिखाओ तो माने विश्वास कैसे करें। When the light passes through a glass slab, parallel faces के थ्रू हो रहा है, रिफ्रैक्शन जो होगा वो दो बार होगा, twice before it finally emerges out. यहाँ पे मैंने म्यू नाम की एक चीज़ है यहाँ लिखी हुई है, पीछे भी डायग्राम में लिखी हुई थी। जो म्यू है उसे अपन कहते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। म्यू को कहते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता यह है कि जो दो मीडियम्स हमने लिए हैं उन दो मीडियम्स के अंदर स्पीड ऑफ लाइट क्या क्या है, फर्स्ट मीडियम में क्या है और सेकंड मीडियम में क्या है, लॉजिकली उसको देखने के लिए, कंपेयर करने के लिए हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का यूटिलाइजेशन करते हैं। ये टॉपिक यहीं अभी स्टार्ट भी नहीं हुआ है, सिर्फ इंट्रो दे रहा हूँ, आगे ये टॉपिक आएगा, इसकी पूरी डेफिनेशन आएगी, इसके बारे में हम और भी सब टॉपिक्स पढ़ेंगे, तो अभी जुड़े रहो। ये चीज़ अपन ने देखी थी sine I upon sine R, laws of refraction याद आया, सेकेंड लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन। तो ये कहता है कि भैया साइन आई जो था हमारा अपॉन साइन आर में था, वो एक कांस्टेंट के बराबर था, वहां पे कांस्टेंट के बराबर था, और ये कांस्टेंट ही मेरा म्यू है, इसका नाम म्यू है, एम यू म्यू बोलते हैं। और यहाँ पे म्यू का मतलब बताया मैंने, rate of change of speed in different different mediums. तो अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे जो साइन आई है अपॉन साइन आर है, इसे N two upon N one लिखेंगे तो कोई बुराई है इसके अंदर? नहीं भाई, बिल्कुल। तो यहाँ पे क्या होता है, हम इसे लिख सकते हैं N one sine I is equals to N two sine R, और इसी चीज़ को सेकेंड लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन में स्नेल्स लॉ कहा गया है। स्नेल्स लॉ ये कहता है जिस मीडियम, जो भी मीडियम वन है उसके अंदर इंसिडेंट हो रही है मेरी लाइट और मीडियम टू में रिफ्रैक्ट हो रही है मेरी लाइट, तो इसे कहते हैं स्नेल्स लॉ। स्नेल्स लॉ को नोट डाउन कर लो बच्चों, क्योंकि ये काफ़ी हेल्प करने वाला है। Mainly mu is equals to sine I upon sine R तो है नॉर्मल फार्मूला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का, लेकिन ये फार्मूला ज़्यादा प्रेशराइज्ड है, इससे जल्दी आंसर भी आते हैं और एक्यूरेट आंसर्स भी आते हैं। आ तो उससे भी जाएंगे, लेकिन लॉजिकली मुझे वो ज़्यादा पसंद है, तो आप देख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। सेकेंडली, जब वो फर्स्ट रिफ्रैक्शन हुआ तो इंसिडेंस एंगल से ले-, हमने कंपेयर किया रिफ्रैक्टेड एंगल को साइन से। सेकेंड टाइम जब रिफ्रैक्शन हुआ, ग्लास से एयर जा रहा था, वन अपॉन म्यू क्यों लिया? यहाँ पे अगर इस फॉर्मूले के हिसाब से सेकेंड मीडियम जो है इस फॉर्मूले में पहली बात तो आई और आर बदलेगा, N one sine R is equals to N two sine E लिख दूं, क्यों? फर्स्ट जो इंसिडेंट एंगल था वो रिफ्रैक्टेड था ग्लास से आते हुए, और बाहर निकलता हुआ एंगल ई था, इमरजेंट एंगल। तो यहाँ पे बाहर निकलते हुए का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है एयर का वो ये वन होता है, one into sine E N one into sine R. यहाँ पे अगर मैं इसको कंपेयर करूँ तो ये वन अपॉन एन वन आ जाएगा इज इक्वल्स टू हमारा आ जाएगा क्या, sine R upon sine E. तो ये one upon N one is equals to sine R upon sine E, और यहाँ पे एन वन की जगह म्यू यूज़ किया गया है। सिंपल सिंपल है, ये चीज़ आ गई। अब ये दो जो मेरे पास इक्वेशंस आई हैं, इन दोनों इक्वेशंस को अगर मैं कंपेयर कर दूं तो दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करने से मिलेगा मुझे ये, जो कि कहता है क्या, यहाँ ऊपर लिख देते हैं angle I is equals to angle E, angle of incidence is equals to angle of emergence. लो हो गया प्रूव। अब दूसरी चीज़ जो पैरेलल है, अगर सिंपल सिंपल सी बात है, यहाँ पे I is equals to E है, then the emergent ray is parallel to the incident ray, parallel भी हो गई, दोनों चीज़ सर ने प्रूव भी कर दी। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट आगे बढ़ते से लैटरल शिफ्ट नाम से एक टॉपिक आता है। लैटरल शिफ्ट होता क्या है पहले थोड़ा सा जान लो। The perpendicular distance between the emergent ray and the incident ray when the light passes out of the slab is called lateral displacement. Sir definition तो समझ में नहीं आ रही, इसमें थोड़ा ऐसे समझाओ। मेरे पीछे एक एनिमेशन चल रहा है, इसके अंदर से फटाफट सीखते हैं। क्या होता है, लाइट इंसिडेंट हुई, रिफ्रैक्ट हुई, वापस रिफ्रैक्ट हुई, ये पैरेलल फेसेस ऑफ हमारे ग्लास स्लैब ही मान लो। तो यहाँ पे जब पैरेलल हुए तो यहाँ पे उसका ओरिजिनल रास्ता तो ये था लाइट के, अगर वहाँ पे कुछ भी प्रेजेंट नहीं होता तो सीधे सीधे रास्ता चुनती, वो सीधा रास्ता और दो बार रिफ्रैक्शन के बाद जो ये रास्ता आया, इनके बीच की परपेंडिकुलर दूरी को ही हम लैटरल शिफ्ट कहते हैं। The emergent ray and the incident ray, incident ray ये देखो सीधी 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 गई और इमरजेंट रे ये गई। यहाँ पे ये देखो angle I, angle R, angle R, angle E, है ना, यहाँ पे आ गया। और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो आया इसे डी कहा जाएगा और इसे कहा जाएगा क्या, लैटरल शिफ्ट। लैटरल शिफ्ट क्या है, जो ओरिजिनल पाथ और रिफ्रैक्टेड पाथ के बीच की डिस्टेंस है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो उसे कहेंगे हमारा क्या, ये देखो ग्लास स्लैब ही आ गया, घूम फिर के वही चीज़ है, कोई बड़ी चीज़ नहीं सीखी अपन ने, वही का वही है। कुछ नोट है, वो नोट हमको क्या बताना चाह रहा है देख लेते हैं। फर्स्ट नोट कहता है angle of incidence is equals to angle of emergence, ये हमको सीखने को मिल चुका है, हमने प्रूफ भी देख लिया है। If the incident ray falls normally to the surface of the glass slab then there is no bending of ray of light, then it goes straight without any deviation. ये कहना चाहता है अगर मैं यहाँ पे इधर कॉर्नर पे ऐसी एक लाइट गिरा दूं परपेंडिकुलर, तो ये बाद में भी सीधी की सीधी ही निकल जाएगी, बेंडिंग नहीं हो रही, डेविएशन नहीं हो रहा।
फर्स्ट फर्स्ट याद है, ट्रांसपेरेंट मीडियम्स के थ्रू लाइट जा रही है, उसका बेंडिंग या डेविएशन या चेंज ऑफ पाथ, तो पाथ तो चेंज नहीं हुआ, स्ट्रेट स्ट्रेट ही तो आई, स्ट्रेट स्ट्रेट ही तो गई सर, तो ये कैसे हो गया? लेकिन इसे भी कहेंगे रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। रिफ्रैक्शन यहाँ पे भी फॉलो होता है स्ट्रेट जाने के बावजूद। ये एक स्पेशल केस है, इसे नोट डाउन करके ज़रूर रखें, पेपर के अंदर एक ट्रिक क्वेश्चन की तरह इसे यूज़ किया जा सकता है और आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट टॉपिक जो आएगा, यह आएगा हमारा laws of refraction. Laws of refraction के अंदर मैंने जैसे आपको बताया स्नेल्स लॉ और ये सारी चीज़ें, तो वापस यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, the incident ray, the refracted ray and the normal to the interface. Interface का मतलब दोनों मीडियम को जोड़ने वाला जो पॉइंट है या जो सरफेस है, of the two transparent media at the point of incidence. Point of incidence भूले तो नहीं, जहाँ पे हमारा रिफ्लेक्शन के टाइम पे ऐसा ये ऐसा आया, ये आया, ये गया, ये नॉर्मल आया, इसी पॉइंट को पॉइंट ऑफ इंसिडेंस कह रहे थे। ये तीनों के तीनों एक ही प्लेन में लाया करते हैं। लाइट कभी भी एक प्लेन में आते हुए दूसरे प्लेन में भाग नहीं जाएगी, सीधी सीधी आ रही है, ऐसे उचक के बोर्ड के बाहर नहीं चल जाएगी, सेम प्लेन में थी, सेम प्लेन में लाई करेगी। फर्स्ट लॉ तो एज इट इज रिफ्लेक्शन की तरह हो गया। सेकेंड लॉ जो कहता है हमारा, तो ये क्या कहता है, the ratio of sine of angle of incidence to the sine of angle of refraction for the light given colours is constant. मैंने बताया था sine I upon sine R जो था पीछे भी कांस्टेंट था, कांस्टेंट को म्यू लिखा गया था, म्यू को रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताया गया था। तो सर ये तो आपने पहले ही सिखा दिया हमको, अब आगे क्या, इससे सिंपल ही चीज़ें आएंगी, ऑब्वियसली बात है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बच रहा है मेरे पास, बस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सीखेंगे छोटी-छोटी चीज़ों के अंदर। तो ये एग्जाम्पल है, वापस वही denser to rarer, rarer to denser medium में जाती है, तो हमारी टूवर्ड्स द नॉर्मल या bends away from the normal, ये दो केसेस आते हैं, दोनों केसेस फ्रॉम द स्टार्टिंग चल रहे हैं, आगे आने वाले केसेस भी हमारे सामने आने वाले हैं। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या था, मैंने बताया था कि म्यू नाम से डिफाइन होता है। म्यू के अलावा आप इसको ऐसे एन से भी डिफाइन कर सकते हो। दो मीडियम्स यूज़ किए थे, उनके अंदर जो velocity of the speed of light या स्पीड ऑफ लाइट या वेलोसिटी ऑफ लाइट जो अलग-अलग हैं, उनको कंपेयर करने के लिए हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का यूटिलाइजेशन करते हैं। Refractive index of a medium is defined as the ratio of speed of light in different medium. अलग-अलग मीडियम में उसका अगर रेशियो निकाला जाए स्पीड ऑफ लाइट का, तो उसे कहेंगे refractive index. The refractive index of medium 2 with respect to medium 1 equals to the ratio of the speed of light in medium 1 to the speed of in medium 2. भैया अगर यहाँ पे बोला गया रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब mu medium 2 with respect to medium 1, जिसके लिए निकालना है उसको तो लिखते हैं आगे, और जिसके रिस्पेक्ट में निकालना है उसको लिखते हैं पीछे। Two with respect to one. अब ये इक्वल्स टू हो जाएगा क्या, पहले कौन सा लिखा गया है, है ना, यहाँ पे इसका भी फर्क पड़ेगा हमारे सामने। तो यहाँ पे हमने सीखा क्या कि जिसके लिए निकालना है उसको लिखेंगे आगे और जिसके रिस्पेक्ट में निकालना है उसको लिखते हैं पीछे। तो यहाँ पे हो जाता है velocity in medium one upon velocity in medium two या speed of light in medium one upon speed of light in medium two, two with respect to one. इस चीज़ को मैंने कहा था एन भी लिख सकते हैं, तो एन भी ऐसे two with respect to one. Mainly ये वेलोसिटी का कंपैरिजन है तो इसकी कोई यूनिट नहीं होती, कोई भी यूनिट नहीं होगी, नो यूनिट। इसके अंदर छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसको देख के हम बता सकते हैं कि भाई साहब ये हमारा क्या डेंसर मीडियम है या रेयरर मीडियम है। डेंसर और रेयरर मीडियम को पता करने के लिए आप पता कर सकते हैं कैसे। तो अगर यहाँ पे मैं लिखूँ मेरे पास दो मीडियम्स हैं ए और बी, और A with respect to B निकाला है, ये अगर ग्रेटर देन वन आ जाता है तो मेरा ए आ जाता है हमारा डेंसर मीडियम और बी आ जाता है मेरा रेयरर मीडियम। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे लिख दूं क्या B mu A less than one, तो यहाँ पे मेरा जो ये केस आ जाएगा इस तरफ, ये आएगा ए मेरा आएगा रेयरर मीडियम और जो बी आएगा वो होगा डेंसर मीडियम। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमको समझ में आ गई। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो यूटिलाइज हो गया। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मतलब क्या था कि ये भी पता चल गया वेलोसिटीज़ का चेंज हो जाना या वेलोसिटीज़ का कंपैरिजन या वेलोसिटीज़ का रेशियो जब वो अलग-अलग मीडियम्स में जा रही हैं। जिसके लिए निकालना है उसको आगे लिखते हैं, जिसके रेस्पेक्ट में निकालना है उसको पीछे लिखते हैं, और ये ऐसे डिफाइन हो जाता है। आपको इजीली ये समझ आ जाएगा। सेकेंडली जो आता है वो होता है absolute refractive index. Absolute refractive index के अंदर क्या होता है, जो सिंगल मीडियम है हमारे पास, यहाँ पे एक ही मीडियम है। आपने तो कहा सर रिफ्रैक्शन के अंदर दो मीडियम्स आएंगे, ऑब्वियसली दो मीडियम्स आ रहे हैं। फर्स्ट मीडियम हम फिक्स कर देते हैं इसके अंदर, एक मीडियम फिक्स है जो कि है लाइट, ठीक है। यहाँ पे हम वैक्यूम से कंपेयर करते हैं। Absolute refractive index of a medium is defined as the factor by which the speed of light reduces as compared to the speed of light in vacuum. Speed of light in vacuum से हम कंपेयर कर लेते हैं दूसरे मीडियम में क्या स्पीड ऑफ लाइट रहने वाली है। इसका फॉर्मूला निकालो भाई, ऑफ मीडियम वन, सिंगल मीडियम के लिए निकाल रहे हैं तो ये इस तरीके से डिफाइन किया जाता है। इसको अपन सी अपॉन वी भी लिख सकते हैं।
या मीडियम जो भी है, ग्लास है तो जी लिखेंगे, डायमंड है तो डी लिखेंगे, वाटर है तो डब्ल्यू लिखेंगे अकॉर्डिंगली, जो भी मीडियम वन या मीडियम अपने को गिवन है। अब यहाँ पे तो ये समझ में आ गया क्या कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के अंदर दो मीडियम्स के अंदर स्पीड ऑफ लाइट का रेशियो है। एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के अंदर क्या हम वैक्यूम से कंपेयर करते हैं कि लाइट उसमें कितनी चल रही थी और बाकी एज कंपेयर टू अपने मीडियम में कितनी स्पीड से चल रही है। थर्डली जो आएगा वो आएगा रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। इसका ज़्यादा यूज़ किया नहीं जाता पर ये ईजी कर देता है आपके कैलकुलेशंस को और बहुत आसानी से आपका आंसर ला देता है। Relative refractive index of a medium is defined as the ratio of two absolute refractive indices. दो हमारे एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस जो होते हैं उनका आंसर होता है, उनका रेशियो होता है। कैसे होता है? ग्लास इज टू वाटर का निकाला है या glass with respect to water, दो ग्लास पहले आया है, वाटर यहाँ पे लिखा गया है। तो ये देखो दोनों को मैंने speed of light in vacuum से कंपेयर किया गया है, glass with respect to air and water with respect to air. या तो glass with respect to air and water with respect to air, इसको अपॉन में ले लिया तो मेरे को इजीली आंसर मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं, सिंपल सॉल्यूशन आ जाता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में कंफ्यूजन कम हो जाता है। यहाँ पे अगर मैं आगे देखूं, if c is the speed of light in the air and v is the speed of light in the medium, then the refractive indexes of the medium is, अगर c और v अपने को दे रखा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालने के लिए बोला है कि स्पीड ऑफ लाइट c दे दी है और speed of light in medium, अगर पहले वैक्यूम में निकाली एयर में और स्पीड ऑफ लाइट दूसरी दे रखी है जो v दे रखी है वो मीडियम में दे रखी है, तो इसका फॉर्मूला c अपॉन v होता है, मैंने पीछे भी आपको समझाया। वापस hence for any two media the refractive indexes of the second medium with respect to the first medium is equals to the ratio of velocity of light in both media. अगर second medium with respect to one medium या वन म्यू टू लिख दूं तो उसमें कहा था रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस होता क्या है मेरा, ये होता है हमारा ratio of velocities in the two mediums. तो यहाँ पे इसका फॉर्मूला क्या आ जाएगा, refractive indexes of glass with respect to air, ये देखो ए म्यू जी, तो ये आया सी अपॉन वी जी। मैंने बताया था जो भी मीडियम होगा velocity in that medium. Similarly अगर मैं यहाँ पे water with respect to air निकालूंगा तो देखो सी वी डब्ल्यू आ जाए, सी अपॉन वी डब्ल्यू आ जाएगा। Velocity in water that medium compare किया गया किससे, हमारे वेलोसिटी ऑफ लाइट से, तो क्या ये एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हैं, A R indexes, A R I हैं, और ये भी ए आर आई है, और दो ए आर आई का रेशियो क्या होता है, रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस होते हैं, और रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस जो होते हैं वो नॉर्मल रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस ही होते हैं। यहाँ पे अगर इनके रेशियो ले लिया जाए, from dividing equation 2 with equation 1 we get what we get, water with respect to glass, refractive index of water with respect to glass, ये सब चीज़ें पता चल जाती हैं। अब आगे बढ़ते हैं। ये हमारे सामने एक मटेरियल मीडियम दे रखे हैं, उनके रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस लिखे हुए हैं। इसको प्रॉपरली इस पोजीशन को आप स्टॉप करके प्रॉपर नोट डाउन कर लें, ये आपके एनसीईआरटी में भी गिवन है। अब इन सब चीज़ों और इस टेबल का क्या इंपॉर्टेंस है, ये आपके एनसीईआरटी में इसलिए गिवन है क्योंकि पेपर में जब ये क्वेश्चंस आने वाले हैं मेनली तो ये वैल्यूज़ आपको गिवन होंगी, जैसे एयर का one point triple zero three, ice का वन पॉइंट थ्री वन, वाटर का वन पॉइंट थ्री, ये सब वैल्यूज़ गिवन होंगी। पेट्रोलियम, ऐसे ही डायमंड, एयर का सबसे कम होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, डायमंड का सबसे ज़्यादा होता है, समझ रहे हो? तो याद रखना ये एमसीक्यू में भी आ सकता है। तो इनकी वैल्यूज़ आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग में हेल्प करेगी, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने में हेल्प करेगी। तो यहाँ पे हमारा थ्योरेटिकल पार्ट होता है ख़त्म। अब हम स्टार्ट करेंगे न्यूमेरिकल पार्ट। तो नेक्स्ट जो मेरा क्वेश्चन आने वाला है वो मेरा क्वेश्चन कहता है, an object is placed at a distance of 12 centimetre in front of a concave mirror. It forms a real image 4 times larger than the object. Calculate the distance of image from the mirror. Obviously mirror है तो मिरर फार्मूला लगना है। मिरर फार्मूला क्या कहता है, one by F is equals to one by U plus one by V आ जाना चाहिए। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट की प्लेसमेंट दे रखी है कॉनकेव मिरर के फ्रंट में। कॉनकेव मिरर है, ऑब्वियसली साइन कन्वेंशन अगर अच्छे से पढ़ा हो तो ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट में रखा जाता है, और अगर ये पोल से इस तरीके से नापा जाए या मेजर किया जाए तो ये आता है नेगेटिव पोर्शन, ये आता है पॉजिटिव पोर्शन। तो कॉनकेव मिरर के अंदर ये देखो नेगेटिव साइड रखा गया है, तो मेरी यू की वैल्यू जो दे रखी है वो माइनस का 12 सेंटीमीटर गिवन है। रियल इमेज चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, रियल इमेज जिस तरफ ऑब्जेक्ट है उसी तरफ इमेज बननी है, तो इस तरफ अगर ऑब्जेक्ट है तो यहीं मेरी इमेज बनेगी। तो मेरा मैग्निफिकेशन जो है रियल इमेज के लिए, रियल इमेज के साथ अगर आप मैग्निफिकेशन देखोगे पीछे स्लाइड्स में, पीछे अपने को वीडियोस में गिवन है कि रियल अगर इमेज बन रही है तो आप इससे उसका मैग्निफिकेशन पता कर सकते हो, तो वो नेगेटिव आएगा, नेगेटिव मैग्निफिकेशन। ठीक है, यहाँ पे हमको पता चल गया m की वैल्यू भी जो है वो नेगेटिव 4 टाइम्स दे रखी है, लार्जर 4 times larger than the object. अब वो कह रहा है कि भाई मेरे को क्या निकाल के दे दो, calculate distance of the image from the mirror. यहाँ पे हमको पता करना है इमेज डिस्टेंस। यहाँ पे इमेज पता करने के लिए क्या, इमेज डिस्टेंस हमारा ये होता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ये है, फोकल लेंथ ये है। ये भी नहीं पता, ये भी नहीं पता, सिर्फ यही पता है। तो हम मैग्निफिकेशन का भी तो फॉर्मूला जानते हैं, m is equals to minus V upon U. इसके अंदर फॉर्मूले के अंदर वैल्यू डालना चालू करते हैं। M माइनस फोर दे रखा है, माइनस का v पता नहीं है, और u जो है वो माइनस का 12 है। तो v की वैल्यू यहाँ पे इम्प्लाई करके आ जाएगी हमारी ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट सेंटीमीटर्स।
ये आ गई आपकी v की वैल्यू। छोटा सा सिंपल सा क्वेश्चन है। ऐसे ही हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा क्या कहता है वो भी जान लेते हैं। Find out the position, height and type of image. किसका बताओ? तो यहाँ पे ये कॉन्वेक्स मिरर आया है, कॉन्वेक्स मिरर के साथ एक ऑब्जेक्ट भी दे दिया मेरे को, इसके साथ रे डायग्राम भी इन्होंने कुछ बनाने की कोशिश करी है और मेरी इमेज भी इन्होंने बना के दी है। तो ऑब्जेक्ट जो है उसकी हाइट दे रखी है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट गिवन है 4 सेंटीमीटर, पॉजिटिव जाएगी। अब 10 सेंटीमीटर में मेरा ऑब्जेक्ट खड़ा है तो यू आ जाएगी माइनस का 10 सेंटीमीटर। सिमिलरली मेरा जो फोकस है वो मेरा पॉजिटिव आएगा क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर का केस है, तो फोकस आएगा मेरा 10 सेंटीमीटर यहाँ पे। यहाँ पे बोला जा रहा है position, height and type of image. तो यहाँ पे दो चीज़ें गिवन है, मिरर फॉर्मूला लगाते हैं, one by F is equals to one by U plus one by V. इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाई यू गिवन है, ये हमारा वन बाई यू भी गिवन है, plus one by V. One by V की अगर वैल्यू निकालोगे तो one by ten plus one by ten और ये हमारा हो जाएगा one by V is equals to two by ten, that is is equals to जो वी की वैल्यू आएगी वो आएगी 5 सेंटीमीटर। वी पॉजिटिव है मेरा, उस तरफ जा रहा है, इस तरफ तो नेगेटिव, उस तरफ पॉजिटिव। वी हमारा पॉजिटिव होने का जो केस है वो हमें बता देता है क्या, वर्चुअल इमेज बन रही है, वर्चुअल बनेगी इमेज। ठीक है, यहाँ पे पोजीशन हमें पता चल गई रे डायग्राम से, वर्चुअल इमेज भी हमें पता, इसे 5 सेंटीमीटर से भी हमको पता चल गई कितनी दूरी पे बन रही है, वर्चुअल इमेज भी पता चल गई, टाइप ऑफ इमेज पता है, पोजीशन पता, हाइट ऑफ इमेज पता करनी है। अब हाइट ऑफ इमेज पता करने के लिए मैग्निफिकेशन के दो फॉर्मूलाज हैं बच्चों हमारे पास, m is equals to H I upon H O और m is equals to minus V by U. H I तो मुझे पता है, एच नॉट जो कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है वो मुझे पता नहीं है, मैग्निफिकेशन पता नहीं है। तो इस फॉर्मूले को यूटिलाइज करने के लिए पहले ये फॉर्मूला सॉल्व करना ज़रूरी है। मैग्निफिकेशन की वैल्यू मुझे पता नहीं है, वी मैंने जस्ट अभी निकाला तो ये आएगा माइनस ऑफ फाइव, यू की वैल्यू मेरे को पहले से ही पता है माइनस ऑफ टेन, तो ये आ जाएगा मैग्निफिकेशन की वैल्यू बच्चों यहाँ से आ जाएगी वन बाय टू। जब ये वन बाई टू आएगी तो इसकी वैल्यू यहाँ पे रखी जाएगी one by two is equals to H I upon H zero जो है मेरा वो आ रहा है 4, ये इम्प्लाई करेगा हाइट ऑफ इमेज आ जाएगी फोर बाई टू और ये इक्वल होगा height of image that is 2 centimetre. Height of object 4 थी, हाइट ऑफ इमेज 2 सेंटीमीटर आई है, ऑब्वियसली वो छोटा हो गया है। वर्चुअल हमारा कॉन्वेक्स के केसेस में वर्चुअल और डिमिनिश्ड ऑब्जेक्ट बनता है या हाईली डिमिनिश्ड ऑब्जेक्ट बनता है। अब थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और थर्ड क्वेश्चन हमारा हमसे क्या कहता है, the radius of curvature of a mirror is 12 centimetre, then the focal length और will be. चार ऑप्शंस भी दिए हैं उन्होंने हमारे सिंप्लिसिटी के लिए। तो हम देखते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर, तो कैपिटल आर दे दिया उसने, 12 सेंटीमीटर दे दिया। फोकल लेंथ निकालनी है, बहुत सिंपल है, F is equals to R by two, यह आएगा ट्वेल्व बाई टू और यह आ जाएगा हमारा 6 सेंटीमीटर आंसर। ये टिक करते हैं जितने बच्चों ने निकाला है, एक ही सेकंड में आंसर है और एक ही सेकंड में ये गलत है। क्यों गलत है? कॉनकेव मिरर, कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ या रेडियस ऑफ कर्वेचर या सेंटर ऑफ कर्वेचर वो लेफ्ट हैंड साइड होगा, साइन कन्वेंशन के हिसाब से बच्चों वो नेगेटिव होगा, तो यहाँ पे ये आर पॉजिटिव 12 सेंटीमीटर नहीं नेगेटिव 12 सेंटीमीटर होगा। यहाँ पे एक नेगेटिव जुड़ जाएगा, यहाँ पे एक नेगेटिव जुड़ जाएगा और यहाँ पे भी एक नेगेटिव जुड़ जाएगा, जिसकी वजह से माइनस सिक्स सेंटीमीटर सही आंसर होगा, ना कि 6 सेंटीमीटर। समझ में आया? अगले क्वेश्चन की तरफ जुड़ते हैं और आगे देखते हैं। An object is placed at 20 centimetre from a concave mirror. U given है, कॉनकेव मिरर है बच्चों, दिमाग चमक गया होगा लास्ट क्वेश्चन के बाद। माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर, फोकल लेंथ मेरी गिवन है, ये भी नेगेटिव में आनी चाहिए, माइनस टेन सेंटीमीटर। इमेज फॉर्म्ड वी पता करनी है मुझे, एक मिनट का है, रेस लगा लेते हैं, कौन पहले करता है। पेन कॉपी लेके बैठे हो तो फटाफट निकालो। Mirror formula one by F is equals to one by U plus one by V, यहाँ पे आ जाता है वन बाई एफ मुझे गिवन है वन बाई माइनस का टेन, वन बाई यू मुझे गिवन है माइनस का ट्वेंटी प्लस वन बाई वी, तो वन बाई वी अगर आ जाएगा यहाँ पे माइनस का वन बाई टेन जाके minus of minus one by twenty, it will give, solve करें तो क्या आएगा, माइनस का टू प्लस का वन होल अपॉन ट्वेंटी, ये आ जाएगा माइनस वन अपॉन ट्वेंटी, ये आया वन बाई वी, जिसकी तरफ से वी अगर आएगा माइनस का ट्वेंटी सेंटीमीटर, और इस केस में माइनस है तो इमेज के बारे में अगर मैं सेकंड क्वेश्चन पूछ लूँ कि भैया कौन सी इमेज किस तरफ बनेगी, लेफ्ट हैंड साइड बनेगी, लेफ्ट हैंड साइड ऑब्जेक्ट रखा है, लेफ्ट हैंड साइड ही मेरी इमेज बन रही है, तो कैसी इमेज है, रियल इमेज है बच्चों। यहाँ पे दिमाग मेरा चमकना चाहिए, बोल देना चाहिए मेरे बताने से पहले ही आपको कि सर रियल इमेज है, कॉनकेव केस का, कॉनकेव मिरर का केस है। यहाँ पे जो ऑप्शन मुझे गिवन है, first one is behind the mirror, between the mirror, and focus, at focus and centre of curvature. यहाँ से मुझे क्या पता चला कि अगर मेरी ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस जो है माइनस ट्वेंटी और इमेज की डिस्टेंस भी आ रही है माइनस ट्वेंटी, दोनों सेंटीमीटर में है, तो कहाँ बनेगा? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनेगा। ये एक और क्वेश्चन हो गया। तीन पार्ट हो गए इस क्वेश्चन के, कहाँ बनेगा, कैसा बनेगा, किस टाइप का होगा और किस पोजीशन पे बनेगा, ये भी समझ में आ गया। न्यूमेरिकल पार्ट, एमसीक्यू पार्ट, हर तरीके का ब्रेन आपको यूज़ करना पड़ेगा इस टाइप के क्वेश्चंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, light enters from a medium air to diamond with refractive index this 2.42। What is the speed of light in diamond? Speed of light in diamond, दिमाग आना चाहिए कैसे? इक्वल पहले बनाया speed of light in diamond, तो डायमंड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है with air to diamond, air to diamond, air diamond, A mu D, ये मेरे को दे रखा है C upon velocity in diamond, velocity of light in diamond और वेलोसिटी ऑफ लाइट हमारा वैक्यूम से कंपेयर करा जाता है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया गया है 2.42, ये होता है three into ten is power eight metre per second whole upon velocity of speed in diamond. Velocity of speed in diamond हो जाएगा three into ten is power eight whole upon two point four two. इसको सॉल्व करोगे तो ये आएगा one point two four into ten is power eight metre per second. ये इसका सॉल्यूशन हो जाएगा बच्चों। इजी है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का पहला क्वेश्चन है, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, थोड़ा आराम से देखो, वापस से देखो, समझ में ज़रूर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो मेरा क्या बोलता है, असर्शन रीजन का क्वेश्चन है। ये तो पक्का CBSE बोर्ड में आने वाले क्वेश्चन हैं। असर्शन रीजन एक टाइप ऑफ क्वेश्चन है जिसमें अपने को चेक करना पड़ता है कि असर्शन तो एक स्टेटमेंट है क्या वो सही है, और रीजन जो है क्या वो सही एक्सप्लेनेशन है असर्शन का। तो यहाँ पता चलेगा क्या, फर्स्ट हमें बताता है कि हमारा असर्शन रीजन दोनों सही है, रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। सेकंड कहता है असर्शन रीजन सही है लेकिन रीजन सही एक्सप्लेनेशन नहीं है। थर्ड कहता है assertion is true but reason is false. Fourth कहता है assertion is false but reason is true. ऊपर क्वेश्चन तो पढ़ना ही भूल गए, इसको भी जान लेते हैं। When a concave mirror is held under water, its focal length will increase. The focal length of a concave mirror is independent of the medium in which it is placed. तो यहाँ पे क्या लगता है आपको कि इसका आंसर क्या होना चाहिए?
मैंने पिछली कुछ लेक्चर के अंदर आपको समझाया था कि फोकल लेंथ अगर एक स्फेरिकल मिरर का है वो मीडियम पे डिपेंड नहीं करता, बिल्कुल नहीं करता। तो यहाँ पे जो असर्शन है वो तो हो गया फॉल्स। सेकेंड चीज़ देखते हैं reason, the focal length of a concave mirror is independent of the medium in which is which it is placed. तो मैंने ये समझाया ही था, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा assertion is false but reason is true. इस तरीके से ये सॉल्यूशन बन जाएगा बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है असर्शन और रीजन का फिर से आया है, higher is the refractive index of a medium in और denser the medium lesser is the velocity of light in that medium. Reason है हमारा refractive index is inversely proportional to the velocity. यहाँ पे हमको चेक करना है कि ये असर्शन क्या सही एग्जाम्पल है हमारे रीजन का। तो हमें पता लग गया होगा क्या कि अभी तक जो मैंने पढ़ाया था स्नेल्स लॉ नाम की चीज़ पता ही थी। वापस से sine I upon sine R जो है वो mu two upon mu one या N two upon N one था। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, या इस चीज़ को मैं वापस लिख सकता हूँ क्या, रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस ही तो हैं, तो इसको लिख सकता हूँ C upon V two whole upon C upon V one. C हमारी क्या है, speed of light in vacuum. अगर इससे कंपेयर करोगे तो क्या उल्टा ही आ जाएगा, V one upon V two आ जाएगा। तो ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल तो है, ये तो सही है। और ऊपर वाली लाइन के बारे में भी चेक कर लेते हैं। Higher is the refractive index in the medium, denser the medium, जितना ज़्यादा डेंस होगा उतनी ज़्यादा वेलोसिटी कम हो जाएगी। तो मैंने ये सिखाया था कि density is inversely proportional to velocity और स्पीड ऑफ लाइट, दोनों सही हैं। Both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of the assertion. हमारा जो आज का लेक्चर है वो रिफ्रैक्शन के एंड तक पहुंच चुका है। अब हम कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर के अंदर देखेंगे, या कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंसेज के अंदर मेनली हम देखेंगे कि हमारी जो रिफ्रैक्शन है from one medium to another medium, जब भी हमारी लाइट ट्रैवल कर रही है तो उसके पोजीशंस क्या होंगे। उसके अंदर भी हम रे डायग्राम बनाना सीखेंगे कॉन्वेक्स और कॉनकेव लेंसेज के अंदर। तो यहाँ पे थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ कि कॉन्वेक्स जो था पिछली बार मिरर, उसके अंदर दो केसेस थे, यहाँ पे हमारे उल्टा हो जाएगा, छः केसेस होंगे। कॉनकेव जो हमारे इसके पास पहले छः केसेस थे उसका भी उल्टा हो जाएगा, उसके बाद सिर्फ दो केसेस होंगे। ये सब सिर्फ आइडिया के लिए है, रिफ्रैक्शन के लिए है। ऐसे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हम आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड करने वाले हैं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में इसका होमवर्क भी मिलेगा, नोट्स भी आपको Motion Learning App पे मिल जाएंगे। अब यहाँ पे हमारा लेक्चर ख़त्म होता है और दैट्स इट फॉर टुडे। लेकिन इन सब वीडियोस और ऐसे ही कंटेंट को और पढ़ने के लिए और पसंद करने के लिए आपको हमें सपोर्ट करना पड़ेगा। तो support in the comment section, subscribe to Motion Foundation division and like this video, share this video with your friends. Thank you.